नमस्कार ब्यूटिफूर हमेशा हिंदी चानल में मैं किरिन आपका स्वागत करते हूँ आज मैं आपको पपीते के ब्यूटि टिप्स बताऊंगे पर दोस्तों सबसे पहले आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजे अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो क्योंकि इस चानल पर मैं काफी महत्वपुर्ण वीडियो लिखे आती हूँ तो आईए अभी हम देखेंगे पपीता के ब्यूटि टिप्स पपीता हमारे स्कीन के लिए बहुत अच्छा होता है अगर पपीता हम हमारे स्कीन के लिए इस्तुमाल करते है तो हमारे स्कीन के विंकल्स चले जाते है, पिंपल्स चले जाते है और स्कीन में एक अनोखा निखार आता है पपीते के अंदर विटामिन A, विटामिन C, अंटी ऑक्सिडेंट, पोटाशियम और मैगनेशियम जैसे पोशक तक वो पाय जाते है ये सारे ही तक्व हमारे स्कीन के अच्छे निखार के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो आज से आप ब्यूटी प्रोडक्स को बाई-बाई कर दीजिए और ये पपीते के कुछ लाबगाएक ब्यूटी टिप सुन लेजिए जिनकी मदद से आपको बहुती सुन्दर तवचा मिलेगी तो आईए इस वीडियो को हम देखेंगे तो सबसे पहला ब्यूटी टिप में आपको बताऊंगी अपने चेहरे के कालापन और रूखापन हटाने के लिए इसके लिए आपको चाहिए पपीता, हनी और निम्बु करस हनी में आंटी ओक्सिडेंट और आंटी बाक्टेरियल तत्वो होते है तो विटामिन C का भरपूर स्त्रोथ होता है निम्बु निम्बु की वज़े से चेहरे पर एक अजब सा निखार वी आता है अभी आपको पपीते के कुछ तुकडे लेने ने हैं और उनको मैश कर लेना है इसी के अंदर आपको दो चमच शहर और एक चमच निम्बु का रक्स मिलाना है इन तीनों को इकत्रित मिलाकर चेहरे पर 15-20 मिन्टों के लिए लगा लेना है हफते में इस ब्यूटी टिप का प्रयोग लगभग 2-3 बार जरूर करिए इसकी वज़र से आपके चेहरे पर जितना भी कालापन है या रुखापन है वो चला जाएगा और आपके चेहरे पर एक अजबसा निखारा जाएगा इसके बार मैं आपको दूसरा ब्यूटी टिप बताऊंगी पिंपल्स के लिए अगर आपके चेहरे पर बहुत सारे मुहासे है तो डरिये मत आपको चाहिए कुछ पपीता पपीते को अपने चेहरे पर रगड़िये और खास तोर पर उस जगह पर रगड़िये जहाँ पर पिंपल्स है ऐसा करने से धीरे धीरे पिंपल्स चले जाएंगे इस प्रयोग को आप रोजाना कर सकते हैं उज़ाना करने के वज़े से आपके जितने भी पिंपल्स या मुहा से है सब खतम हो जाएंगे तीसरा ब्यूटी टिप मैं आपको बताऊंगी विंकल्स को हटाने के लिए इसके लिए आपको चाहिए चल्दन पाउजर और पपीता और शहद इन तीनों को आपको अच्छे से मिला लेना है और चहरे पर 15-20 मिंटों के लिए लगा लेना है ऐसा आप हफ्ते में कम से कम तीन बार करिए ऐसा करने से आपकी तवचा तो निखर ही जाएगी साथी साथ विंकल्स कम हो जाएंगे और आगे भी नहीं होंगे और आपकी तवचा हमेशा जवाब बनी रहेगी तो दोस्तों ये थे कुछ अनोखे ब्यूटी टिप्स पपी ते के मैं आशा करती हूँ कि आपको ये ब्यूटी टिप्स पसंद आए होंगे अगर आपको ये ब्यूटी टिप्स पसंद आए है तो इस वीडियो को लाइक करें मेरे इस चानल को सब्सक्राइब करें और अप